हाय, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhinesh Kumar. अभी मैंने जो ये छोटी सी ये ट्रेनिंग रिकॉर्ड की है वो आप लोगों को एक पर्टिकुलर एरिया में मदद करने के मकसद से की है, जिसमें हमने दो बातों को शामिल किया है। एक तो स्टाफ स्ट्रक्चरिंग के ऊपर मैंने कुछ सजेशन यहाँ पे रिकॉर्ड किया है जो आपके काम आ सकता है as a mutual fund distribution business, और साथ ही उसी के साथ मैंने एक एक्सटेंशन दो तीन स्लाइड्स का डिस्कस किया है जहाँ हम टेलीफोन, व्हाट्सएप और ईमेल का इंटीग्रेशन एंड उसका प्रॉपर ढंग से इस्तेमाल करने के ऊपर भी आ, कुछ टिप्स बताए हैं। होपफुली ये वीडियो आपके बेसिक बिजनेस मॉडल में काम आएगा। तो चलिए चलते हैं। चाहे आप इंडिविजुअल हो, एलएलपी हो या प्राइवेट लिमिटेड हो, ये 10-15 मिनट का शॉर्ट वीडियो आपके स्टाफ की रिस्ट्रक्चरिंग और आपके कम्युनिकेशन डिवाइसेस के सेटअप, इन दोनों में आपको कुछ अच्छी इनपुट देने वाला है। सो, पहले स्टाफ की बात करते हैं। तो जनरल स्ट्रक्चर हमारे म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में है, उसे ज़रा एक बार डिस्कस करते हैं। तो देखिए, ये चार्ट देख के आपको ये समझ आएगा कि हम सभी के म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में ज़्यादातर हम लोग खुद जो प्रोप्राइटर और ओनर डायरेक्टर हैं, यही सबसे बड़े सेल्समैन भी होते हैं। ज़्यादातर बिजनेस यही करते हैं, सारे सेल्स इन्हीं से मोटिवेट होते हैं। और भले आज साइज़ इनका 900 करोड़ हो गया हो या हज़ार करोड़ हो गया हो, बट अल्टीमेटली सारे कस्टमर इन्हीं को जानते हैं और इन्हीं के नाम पे आता है। That is the basic model through which M F Ds are growing. अब उनकी प्रॉब्लम यह है कि अब साइज़ बड़ा हो गया, आपको इंडिविजुअली लोग जानते हैं और आपको बिजनेस स्केल करने में दिक्कत हो रही होती है। तो चलिए, इसलिए ये जो सेशन होने वाला है, ये जो छोटा सा हम ट्रिक्स एंड टिप्स आपसे शेयर करने वाले हैं, ये आपको इस प्रॉब्लम से इजाद दिलाने वाला है। तो सबसे पहले ये स्ट्रक्चर देखिए। अगर आप इसी तरह के किसी स्ट्रक्चर में फंसे हुए हैं तो समझ जाइए कि ये ट्रैप सिचुएशन है, आपको यहाँ से बाहर निकलना है। तो कैसे ट्रैप सिचुएशन है ज़रा देखें। ये इस स्ट्रक्चर में प्रोप्राइटर, ओनर, डायरेक्टर यही सब कुछ देखता है और ये बेचारे के पास अभी तो कुछ देखने को है ही नहीं, क्योंकि उसके पास एक बैक ऑफिस स्टाफ होता है जिसे वो ऑर्डर देता है, एक सेल्स स्टाफ होता है जिसे वो दौड़ाता है या बताता है कि ये करो या ऐसे करो, और एक रनर बॉय होता है। ये एक आइडियल स्ट्रक्चर है और आपको ताज्जुब होगा जान के कि भारत में ऐसे हज़ार से ऊपर लोग हैं जो इसी स्ट्रक्चर से सौ सौ करोड़ के ऊपर काम कर रहे हैं। सो दैट मीन्स ये स्ट्रक्चर मजबूरी में बना हुआ एक स्ट्रक्चर है, क्योंकि आपने जब बिजनेस शुरू किया होगा तब आपने इसी तरह का सेटअप डाला होगा। तो ये हो सकता है कि स्टाफ आपके बैक ऑफिस एक नहीं चार हो, पाँच हो, छः हो, सात हो। सेल्समैन जनरली लोगों के पास एक दो से ज़्यादा नहीं होते, क्योंकि सेल्स करने वाला तो कोई हमारे धंधे में मिलना नहीं है, और अगर मिलना है तो वो अपना धंधा ही खुद कर लेगा, आपके लिए क्यों करेगा। सो इसलिए ये कोई मॉडल बहुत सक्सेसफुल मॉडल नहीं है दोस्तों। और ये ध्यान रखना है कि हमारे बिजनेस में, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में यू नीड रिलेशनशिप मैनेजर, ना कि सेल्स मैनेजर। तो चलिए उसके बारे में भी हम बात करेंगे इसके बाद। तो ये स्ट्रक्चर ज़रा ध्यान से अपने आंखों में बसा लीजिए और देख लीजिए। अगर आप इसमें से किसी भी जगह क्लोज भी हो तो देखिए मैं अब आपको अगला बेटर स्ट्रक्चर बताता हूँ।
और सोचिए, ये ये स्ट्रक्चर की एक और डिमेरिट है। ये जो बेचारा प्रोपराइटर ओनर डायरेक्टर है, सारा धंधा यही ला रहा है और इस धंधे को संभालने के लिए ये नीचे अपने दो तीन आदमी रखता है। अगर इसको और कितने काम करने होते हैं जो ये नहीं कर सकते, इनको एचआर देखना है और अच्छे से टीम बढ़ाना है और उस एचआर में ट्रेनिंग करनी है, इनको एक बढ़िया सा मॉड्यूल बनाना है, इनको सब ब्रोकर्स देखना है, उनको भी अच्छे से जस्टिफाई करना है, उनका टाइम देना है, उनको ट्रेनिंग देना है, इनको इन सब के अलावा Digital Marketing और कम्युनिकेशन देखना है, अपना यूट्यूब वीडियोस बनाना है, अपने ब्लॉग्स लिखने हैं, कितना सारा काम है। तो अगर ये सब कुछ ये करेंगे तो फिर ये धंधा कहाँ करेंगे? सो अल्टीमेटली ये ट्रैप सिचुएशन है ना। तो चलिए हम आते हैं सीधे सीधे एक सजेस्टेड स्ट्रक्चर में, जो कि बड़ा सरल और मज़ेदार तरीके से चल सकता है। और इस स्ट्रक्चर को ज़रा ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या है, मैंने पहले आपकी कुर्सी हटा दी यहाँ से और यही सबसे बड़ा आदमी। एक्चुअली आप खुद सेल्समैन हो तो आप सेल्समैन ही रहो, आप सेल्स के ही हेड हो सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स का हेड भी मत रहो, आप पैरेलली अपनी टीम को लेके अलग रख जो और आप अपने आप को एक मेन बिग सेल्स पर्सन कह सकते हो अपनी कंपनी में। सीईओ पोजीशन को पहले खाली करिए और सीईओ पोजीशन को कौन निभाएगा उसके बारे में हम बात करते हैं, लेकिन सीईओ पोजीशन को आप खाली करिए, आप आइए सेल्स में। और बिकॉज वही आपका फोर्टे है, वही आपकी टैलेंट है और इसी सेल्स की बदौलत आज आपकी कंपनी जो भी साइज़ है वो है। तो इसलिए आप इससे भागो मत, क्योंकि अगर आपने ये छोड़ा तो आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। तो सेल्स तो आप ही को करना है, बस अंतर ये है कि आप उसको सीमलेस और एफर्टलेसली करना है। तो इसीलिए आपको सेल्स वन के साथ बैक ऑफिस चाहिए, बिल्कुल चाहिए। तो पिछले स्लाइड में आप देखिए, यहाँ भी आप बैक ऑफिस यूज़ कर रहे थे मगर एज ए प्रोपराइटर बन के कर रहे थे। अब आप सेल्स बन के, सेल्स टीम बन के, सेल्स मैनेजर बन के बैक ऑफिस यूज़ कर रहे हैं। अगर आपका चैनल बेस्ड भी काम है तो एक चैनल मैनेजर को भी रखिए जो कि बैक ऑफिस ही की तरह होता है, मगर वो चैनल को सिर्फ हेल्प करता है, कस्टमर्स को नहीं। और उसके नीचे फिर चैनल यानी सब ब्रोकर्स होते हैं। तो स्ट्रक्चर कुल मिला के आपकी जो पहले थी वही है, इस स्ट्रक्चर में मैंने कोई चेंज नहीं किया, बस अंतर यह है कि आपकी कुर्सी यहाँ से हटा करके मैंने नीचे कर दी। चलिए, और दूसरी चीज़, जो आप हैं वैसा ही आपके पास अब बहुत सारा एयूएम है। तो अगर आपके पास एयूएम है तो उसमें से कुछ एयूएम किसी एक दूसरे जोड़े को दे दीजिए, जैसा जोड़ा आपने बनाया अपना सेल्स एंड बैक ऑफिस का एक जोड़ा बनाया, इसको पेयरिंग कहते हैं। ये पेयर ही हमारे म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री का सक्सेस का राज है। हर म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर आज सक्सेसफुल है बिकॉज उसका यहाँ बैक ऑफिस में कोई अच्छा स्मार्ट बच्चा होगा। आप जाके देख लीजिए किसी भी एमएफडी का अगर आज के दिन में 500 करोड़ 1000 करोड़ है तो उसका मतलब है उसका बैक ऑफिस बहुत स्ट्रांगली पुराना और स्मार्ट है। तो इसीलिए ये जो पेयर होता है, एक अच्छे सेल्समैन को अगर अच्छा बैक ऑफिस मिल गया तो ये दुनिया में तो बल्ले बल्ले है। तो दोस्तों आपका काम है अब अपने धंधे में ऐसे पेयर्स बढ़ाना, यानी सेल्समैन टू थ्री फोर हायर करते रहिए। वो सेल्समैन नहीं होंगे, एक्चुअली आरएम होंगे जो आपके दिए हुए क्लाइंटों से जाके मिलेंगे, समझाएंगे और उन्हीं से गहराई बढ़ाएंगे, उन्हीं से और एसआईपी बढ़ाएंगे, उनसे रेफरेंस लेंगे वगैरह वगैरह। तो यानी कि आपको छोटी-छोटी दुकानें अपने जैसी जो आप आज से 20 साल पहले, 10 साल पहले, 5 साल पहले हुआ करते थे, वैसी छोटी-छोटी दुकानें आपको 5 करोड़ 10 करोड़ की खोलनी है। और वो दुकान आप ही के दफ्तर में बैठेंगे और आपको वैसी दुकानों को गिफ्ट देने में हड़बड़ाना नहीं है। आप कोई उनको पैसे नहीं दे रहे हो, आप बस उनको एक सेलेक्टिव एयूएम दे रहे हैं। तो ये जिस तरह आप देने लगोगे, अगर आप 10 करोड़ की एक दुकान आप किसी को सौंप देते हो जिसमें पेयर है एक आरएम का, यानी जो बाहर जाएगा, और एक लड़की या लड़के का जो ऑफिस में रहेगी और सिर्फ इसके क्लाइंटों को सपोर्ट करेगी, तो ये 10 करोड़ हो सकता है कि 10 साल में या 500 करोड़ बन जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये अगर ऐसा पोटेंशियल आपका पेयर बन सकता है तो आपका धंधा फ्लोरिश होने लगेगा। तो दोस्तों ऐसे ही खूब सारे पेयर्स आपको बनाने हैं और यही आपका स्ट्रक्चरल ग्रोथ है दोस्तों। इसके अलावा आपको अब इसमें चाहिए एक अलग से brand manager, compliance manager, communication manager, marketing manager, ये जो भी कह लो, ये वाली पोस्ट आपकी वेकेंट है जो बहुत सारे लोग बाहर से हायर करते हैं या आउटसोर्स करते हैं। अ, दूसरा है एचआर ट्रेनिंग एडमिन, कि आपके स्टाफ मोटिवेटेड रहें, ये पेयर्स फ्लोरिश करें, उसके लिए इनको time to time training, motivation और एडमिन जॉब करने के लिए आपको कोई लोग चाहिए, जैसे कि अकाउंटिंग वगैरह। तो उसके लिए आपको चाहे किसी को हायर करो या फिर आउटसोर्स करो। कुल मिला के इतनी ही स्ट्रक्चर आपके बिजनेस को यहाँ से टेन टाइम्स ट्वेंटी टाइम्स growth देने के लिए बहुत आसानी से आ, सक्षम है। तो चलिए, अब जब आप ये स्ट्रक्चर समझ गए तो इसमें जो पेयर्स हैं, ये वर्ड आपको अट्रैक्टिव लगने लगा होगा और समझ जाइए इस पेयर में चैलेंजेस क्या-क्या आते हैं। लोग मुझे ज़्यादातर कहते हैं अभिनेश जी ये जो आपने पेयर बना दी ना, मेरी तो मुझे ये चैलेंज है कि ये जो आदमी है ना जिसको हम लेंगे, ये क्यों टिकेगा मेरे यहाँ, ये क्यों रहेगा मेरे यहाँ। मैं आपको कहता हूँ कि भाई आपका देखो ना ग्रोथ कैसे हुआ, आप भी एक सेल्समैन थे, आपको मिल गया एक बैक ऑफिस, एक रनर और एक साथ में सपोर्ट असिस्टेंट, आप आज 50 करोड़ से 500 करोड़ हो गए। उसी तरह से अगर आप भी आज पैदा करोगे कोई एक ऐसा सिस्टम, कोई ऐसा पेयर, तो ये पेयर कल को बड़ा होगा, बशर्ते आप इसे पाल ठीक से पाओ। अगर आप इसे ठीक से नर्चर नहीं कर पाओगे, अगर आप इसे ठीक से ग्रूम नहीं कर पाओगे, तो ये खुद हो गया पेयर। तो कुछ दो बातें इसमें आएंगी, एक कि ये लोग बदमाशी ना करें, उसके लिए मैं क्या करूं, that I am going to explain today, the email, phone and WhatsApp methodology, जिससे कि आप इन पे फुल कंट्रोल रखोगे और ये कभी भी आपको थ्रेट नहीं देंगे या निकल थ्रेट नहीं बन सकते आपके लिए। और दूसरा, आप इनको मोटिवेशन ट्रेनिंग कैसे दोगे ताकि ये आपके साथ बने रहे। और quality of people, when you hire person here, don't try to look at very high academically trained person, ये नहीं चाहिए अपने को। ये दोनों पोस्ट जो ये पेयर्स हैं, ये छोटे-छोटे दुकानदार होने चाहिए। छोटे दुकानदार मीन्स ऐसे छोटे बच्चे जो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, जिनको जॉब सही नहीं मिल पा रही है, मगर उन, उनको एम्बिशन है, बढ़ना चाहते हैं। तो स्केल छोटा हो, उसका क्लास छोटी हो, बट आप उसको ट्रेन करके वहाँ ला सकते हो और उनके एम्बिशन को फुलफिल कर सकते हो। नाउ कैसे? तो देखिए, ये जो ईच पेयर है वो kind of shop within shop है, ये तो आप समझ गए। अब इसमें मान लो एग्जाम्पल एक R M plus C S इसको हम पेयर कह रहे हैं, और ये इसका सब दोनों का मिला के करीब तनख्वाह तीन लाख है। तो ये तीन लाख तनख्वाह है, तो आपको इस पेयर को अपने, अपने एग्जिस्टिंग एयूएम में से बारह करोड़ देनी पड़ेगी। कैसे फॉर्मूला लगाया, ये मैंने फॉर्मूला लगाया, ये आप लोग भी नोट कर लीजिएगा और यूज़ करिएगा। दैट जितना भी आपकी सालाना सैलरी है उसको point zero zero two zero से डिवाइड कर दीजिए। Point zero zero two zero मैंने क्यों कहा? मैंने ये कहा कि एक्चुअली में आपको मिलता होगा एवरेज पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स मान लो T D S O D S G S T cut के सब। तो जो ये आपका पैट आता है, पैट यानी profit after tax and everything expenses, तो वो करीब बीस पैसे का बैठता है। तो अगर हम बीस पैसे पे डिवाइड करें कि कितने का एयूएम में आप ब्रेक इवन आओगे, तो बारह करोड़ के एयूएम में आप ब्रेक इवन आ जाएंगे। Now this is one. तो अब आप बारह करोड़ का एयूएम है तो आप ही का, अभी तक आप इसके पूरे रस आप खा रहे थे, लेकिन अभी आपको थोड़ा सा बारह करोड़ छोड़ना पड़ेगा इनके नाम में, और ताकि आप तीन लाख रुपए की तनख्वाह दे पाओ इनको। तो जब ये बारह करोड़ आप इनके नाम मैप कर दोगे और इनको देखने के लिए दे दोगे इस पेयर को, तो अब ये पेयर की तनख्वाह तो निकलने लगी तीन लाख, आपको चिंता तो है नहीं। अब आप इनको कुछ टास्क दोगे कि ये तुम्हें कैसे बारह करोड़ को पंद्रह करना है, कैसे बारह को बीस करना है, ये कैसे करना है, that is the training part. But अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा? तो देखिए, पहले ऑप्शन वन, आपको इनको एकदम क्लियर कट इंसेंटिव स्ट्रक्चर बतानी है कि देखो भाई, अगर तुमने पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट ऑफर किया तो जो इंसेंटिव और इंक्रीमेंटल ब्रोकरेज आएगी, जो भी इस, इस तेरे बारह करोड़ के ऊपर की आएगी, मैं तुम्हें उसका बीस परसेंट दूंगा। यानी ये आपको देखना ऑफर क्या दोगे, ये आपको तय करना है। ऑब्वियसली मेरी सजेशन यहाँ पे प्लेन है, आप जो चाहें वो करें। तो ट्वेंटी परसेंट मान लो आपने कहा कि तुम्हें दे दूंगा, तो वो दुकान वाला सोचो बारह करोड़ को अगर बीस करोड़ बना दिया तो आठ करोड़, या बाईस करोड़ बना दिया तो दस करोड़, दस करोड़ का पॉइंट फाइव परसेंट जो आपकी एक्चुअल इंसेंटिव आप उनको बताने वाले हो, बारह करोड़ की उसकी बुक थी जो आपने उसको हैंडओवर किया था, ईयर एंड पे वन गई बाईस करोड़, तो दस करोड़ पे पाँच लाख रुपए, पाँच लाख रुपए का ट्वेंटी परसेंट यानी कि एक लाख रुपए का उसको कड़क इंसेंटिव मिलेगा इस पेयर को, जिसमें से नब्बे परसेंट सेल्स टीम को दे दो, सेल्स पर्सन को, और टेन परसेंट उसके सी एस सी को दे दो। That is model one. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए बात यहाँ समझना। अगर आपको समझ आ गई है तो ठीक, नहीं तो आप ज़रूर हमसे फ्रीली पूछिएगा। और सो, फिर से आप इस पेज को देख लीजिए, ये क्लीन पेज है यहाँ पे, और इसका स्क्रीनशॉट चाहिए आप स्क्रीनशॉट निकाल लो सो that आप इसका हेल्प कर पाओ। मेरे यूट्यूब चैनल में ऑलरेडी इसके ऊपर एक पूरा इलोबरेटेड वीडियो भी है, आप उसके भी हेल्प ले सकते हो, जिसका नाम है इंसेंटिव स्ट्रक्चरिंग। और अगर आपको उसके बाद भी मदद की ज़रूरत हो प्लीज़ आप हमें बताएं, हम इसके लिए अच्छे कैलकुलेटर, सॉफ्टवेयर्स व चीज़ें जो हमारे पास बनी बनाई हैं हम आपको शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं, कॉस्ट में बेच सकते हैं। Now how to get the best out of pairs. तो जो पेयर्स हैं उनसे बेस्ट तभी निकाल पाओगे दोस्तों जब आप ये आस्क स्कोर उसकी बढ़ाओगे। यानी अगर आप trainings to uplift the attitude score पे पूरा फोकस करोगे कि कैसे वो दुकान को एटीट्यूड में लेके काम करेगा। अगर आपने सोचो, इमेजिन, दो बच्चों को एक दिया, पेयरिंग दी और उनको आपने इंडक्ट किया अपने कंपनी में, और आपने ताली बजवा के थोड़े पूजा वूजा करके उसको सामने में हैंडओवर किया और बताया कि ये देखिए दोस्तों आज से आपकी ये दुकान खुलती है और ये दुकान का साइज़ है बारह करोड़। तुम लोग को दोस्तों अब अगर इसको पचास करोड़ पहुंचाओगे तो तुम दोनों की ज़िंदगी में ये बदलाव आ जाएगा, सौ करोड़ पहुंचाओगे तो ये बदलाव आ जाएगा। अगर आप उस तरह की कोई कमिटमेंट, कोई चीज़, कोई ट्रांसपेरेंसी उनके सामने रख पाएंगे तो उनका एटीट्यूड बदल जाएगा। इसे आप मंथली कर पाओ तो बहुत अच्छा, क्वार्टरली कर पाओ तो ठीक, नहीं तो फिर सालाना करना पड़ेगा, तो वो भी आप कर सकते हो। Now trainings to uplift their skill score, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बाहर की एमसी की मदद लीजिए और भी चीज़ें देखिए। आपको पता लगा कि आपने जिस लड़के को या लड़की को हायर किया है इनको थोड़ा हाथ तंग है कंप्यूटर्स में, इनके हाथ तंग है किसी चीज़ में, तो आप उसके लिए ट्रेनिंग कराइए। आप अगर ट्रेंड लोग को ला के लाओगे तो वो ज़्यादा खतरनाक है। हमारे धंधे में बहुत ज़रूरी है कि आप अपने हिसाब से मोल्ड करो लोगों को, तो इसलिए रॉ स्किल बहुत ज़रूरी है ताकि आप उसे अपने हिसाब से ठीक कर दो। और दोस्तों फिर है के trainings to uplift their knowledge. Knowledge score को ठीक करना बहुत ज़रूरी है, तो वो नॉलेज स्कोर भी हम धीरे धीरे अपलिफ्ट करते रहेंगे। टाइम टू टाइम आपको अच्छी अच्छी ट्रेनिंग्स और मॉड्यूल बनानी होगी। इसमें बहुत सारे अच्छे सॉफ्टवेयर हैं जैसे कि जोहो। जोहो का एक पूरा प्रॉपर ट्रेनिंग मॉड्यूल होता है जिसको आप बना करके उसको एक अपने बच्चों को दे सकते हैं, उसमें क्विजेस डाल सकते हैं और उसे हम जोहो ट्रेनर सेंट्रल कहते हैं। चलिए, तो यहाँ पे कहानी फिर से एक मिनट के लिए मैं वापस जाता हूँ कि आपका सवाल अभी भी होगा कि अभिनेश ये कौन पोस्ट संभालेगा, फिर हम सब अगर काम करेंगे और मैं भी उन इन काम करने वालों में से एक बन जाऊंगा, who will take over that post? So those who are very lucky today, उनके तो बच्चे आजकल बिजनेस में आ रहे हैं, वो अपने बच्चों को ये पोस्ट दें।
और क्योंकि उनको सेल्स करना अभी संभव नहीं है उनके लिए, क्योंकि उनका रिलेशनशिप अभी नहीं बना है, वो सारे अंकल को जाके नहीं टच कर सकते जो आज आपके दोस्त हैं, आपके क्लाइंट हैं। तो इसलिए उनको तो अगर बैकएंड से ये पोस्ट संभालने को मौका मिले तो that is the best. So अगर आपकी फैमिली में कोई न्यू जनरेशन ज्वाइनिंग है तो अब तो एकदम आपका आ, काम हो गया। बट अगर नहीं है तो आप फैमिली रिलेशनशिप वगैरह से कहीं से ढूंढो, कोई यंग बच्चा देखो जिसे आप ये पोस्ट दे सकते हो, और ये एकदम प्योरली सीईओ पोस्ट होगा, उसे सेल्स वेल्स से कोई मतलब नहीं है, उसे ओवरऑल एक कंपनी चलाना और अपने इन सारे सेक्शंस को मॉनिटर करना होगा, जिसमें उसको मदद चाहिए होगी एक अच्छे सीआरएम टूल की। तो वो सीआरएम टूल केवल उसको ट्रेनिंग दिलानी है जो भी इस पोस्ट को लेगा। अगर आपकी बेटी, आपका बेटा, आपका भतीजा, आपके रिश्तेदार, आपकी वाइफ, आपका भाई कोई ऐसी जगह ज्वाइन कर रहा है तो दोस्तों उसको बस सीआरएम की ट्रेनिंग करवा दो, और वो भी बेहतरीन सीआरएम आज वर्ल्ड का जो है वो जोहो है। आप चाहे कोई और भी सीआरएम में ट्रेनिंग कराओ, लेकिन एक बार वो सीआरएम ट्रेंड हो गए तो इनको टास्क बनाना, टास्क कंप्लीट करना, टास्क क्लोज करना और टास्क सुपरवाइज करना ये आ जाएगा। के बाद how to manage communication channel, ये मेरा लास्ट पार्ट है जो मैंने कहा था, ये एडिशनल है आज के ट्रेनिंग का पार्ट, जिसमें मैं ये भी बात करने वाला हूँ कि अगर आपके पास ईमेल, व्हाट्सएप, फ़ोन है, आपके बिजनेस में यूज़ तो होता ही है, तो क्या हाल है आज के दिन में और कैसे हम लोग गलत दिशा में भागे जा रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि आप भी इसी ट्रैप में हो, तो ज़रा चेक करिए। एक तो जनरल स्ट्रक्चर जो फ्रेटर्निटी में उपलब्ध है और ज़्यादातर लोग जिस स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहे हैं वो ये है कि उनका कम्युनिकेशन चैनल जो भी है, चाहे ईमेल, व्हाट्सएप जो भी है, वो जो है स्टाफ वन टू थ्री सबके अलग अलग है। जैसे स्टाफ वन का फ़ोन वन, स्टाफ टू का फ़ोन टू, स्टाफ थ्री का फ़ोन थ्री, तो तीन तीन चार चार फ़ोन है ऑफिस में, तीन तीन चार चार व्हाट्सएप है, तीन तीन चार चार पाँच पाँच ईमेल है, और आपका अपना दुनिया अलग है। आपकी दुनिया से तो आप अपने क्लाइंट को चलो मैनेज कर रहे हो आज तक, ब्रॉडकास्ट कर देते हो, आप अपना फ़ोन उठाते हो ब्रॉडकास्ट कर देते हो, आप अपना फ़ोन उठाते हो कॉल कर देते हो, आप अपने मेल से मेल कर देते हैं। तो भाई साहब आप ग्रो कैसे करोगे? आपके क्लाइंट आप ही का फ़ोन सेव कर लिए, आप ही का व्हाट्सएप सेव कर लिए, आप ही का ईमेल सेव कर लिए, ये बेचारे तो इनका तो फ़ोन भी नहीं उठाएँगे आपका क्लाइंट। अगर आप बारह करोड़ रुपए अपने पास से उठा के इनको दे भी दोगे कि चलो बेटा आज से दुकान तुम्हारी, लेकिन ये बेचारा कॉल करेगा तो क्लाइंट तो उठाएगा ही नहीं, बोलेगा यार फेक कॉल है, वो तो सिर्फ आपको ही खोजेगा। तो प्रॉब्लम क्या है कि हमारे कम्युनिकेशन के इस चैनल में आप इतनी बुरी तरह फंस चुके हो कि अगर आप इनका फ़ोन फेमस हो गया तो आपको खतरा, इनका व्हाट्सएप फेमस हो गया और इनकी क्लाइंट से ऐसी दोस्ती हो गई कि क्लाइंट और इनका व्हाट्सएप कम्युनिकेशन जो हो रहा है वो इतनी क्लोज होने लगी कि फिर चुटकुल्ले उटकुल्ले भी शेयर हो रहे हैं, आपको कुछ नहीं पता कि लोग आपस में क्या बातें कर रहे हैं। तो you you have a threat कि आप इतने सारे व्हाट्सएप फ़ोन और ईमेल खोल दोगे, कल को आपको समझ ही नहीं आएगा कहाँ मिस्ड कॉल आ रही है, कहाँ व्हाट्सएप पे कौन बात कर रहा है, you can't monitor anything. और तो और वो बेचारा सीईओ क्या कर लेगा, अगर ये सीईओ आप लाके रखोगे भी तो ये ये क्या कर लेगा, कैसे टास्क चेक करेगा, पापा के अकाउंट में आके पापा से चेक करेगा, सेल्समैन वाले से सेल्समैन का करेगा, इससे तो संभव ही नहीं है। So ultimately this is the wrong wrong structure.
What you have to do is look at, ये होना चाहिए स्ट्रक्चर। ध्यान से देखिए, चैनल तीन होंगे, ईमेल, फोन, व्हाट्सएप। एक ईमेल होगा आपका, एक फोन होगा और एक व्हाट्सएप होगा जिसे सब यूज करेंगे। एक ही मेल आपका भी, एक ही मेल आपके स्टाफ का भी, एक ही मेल इसका भी, सबका एक मेल। पर्सनल आपको रखना, आप अपना पर्सनल रख लो एज ए बिजनेस हेड। आपके पास ये तीनों चीज़ पर्सनल आपकी अपनी रहेगी, personal mail, personal phone, personal WhatsApp. मगर बिजनेस के लिए you need to have a business mail, business phone, business WhatsApp, और ये business mail, business phone, business WhatsApp सब स्टाफ यूज़ करेंगे। तो आपका ऐसा ईमेल होना चाहिए जो मल्टी यूज़र हो, यानी एक मेल सब लोग देख पाएँ, और कैसे देख पाएँ, सबके अपने अपने पैनल्स हो। जो मेल जिसके नाम के असाइन है, रूल है, उसके हिसाब से उसको दिखेगी, और नहीं तो सुपरवाइजर या सीईओ उसको मैप करके उसको दिखाएगा। फ़ोन उसी तरह बजना चाहिए एक घंटी, वो घंटी जिस एक्सटेंशन पे गिरनी है उसका आईवीआर पे कॉल आएगा, dial one to talk to Abhinesh, dial two if you have any support query, dial three if you have any investment related query, dial four you want to have extension number वगैरह वगैरह। तो ये जो फ़ोन नंबर है वो गिरेगा एक जगह और यहाँ से बढ़ जाएगा। उसी तरह व्हाट्सएप है, अगर किसी आदमी को आपको व्हाट्सएप करना है तो ब्रॉडकास्ट एक नंबर से होगा, सभी को पहुँच जाएगा। और जब उधर से रिस्पॉन्स भी आएगी तो आपके व्हाट्सएप के नंबर पे जब रिस्पॉन्स आएगी तो जिसके लिए होगा उस आरएम को पहुँच जाएगा, और नहीं तो पैनल, ये सब पैनल से एक्सेस करेंगे, अपने फ़ोन से एक्सेस नहीं करेंगे व्हाट्सएप। तो ये जो मॉडल है दोस्तों, इसके बारे में आपको सीखना चाहिए। और ये सजेस्टेड स्ट्रक्चर और वो वाला सजेस्टेड स्ट्रक्चर स्टाफ का, दोनों डेडली कॉम्बिनेशन है। आपके बिजनेस ग्रोथ को कोई रोक ही नहीं सकता दोस्तों। तो अगर आप इस तरह के तीन सॉल्यूशंस जो मैंने अभी अभी आपको बताए, जैसे कि व्हाट्सएप सोल्यूशन वाटी, सीआरएम सोल्यूशन जोहो और टेलीफोनी सोल्यूशन माई ऑपरेटर, तीनों को एक साथ इंटीग्रेट करेंगे सिस्टम में। बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं अभिनेश जी खर्चा कितना आ जाता है। भाई देखो, अच्छी चीज़ का तो खर्चा आता ही है, अच्छे स्टाफ का तो खर्चा आता ही है। वाटी करीब ढाई हज़ार रुपये महीने का तो आपको सब्सक्रिप्शन है, तो आपका ढाई हज़ार का ये बढ़ गया। जोहो करीब मंथली दोगे तो ढाई हज़ार रुपये का वन यूज़र है, ढाई हज़ार ये बढ़ गया। और आपके माई ऑपरेटर करीब इसी तरह वन फ़ोन पे पाँच सौ रुपया है समझ लो, तो ये हो गए छः हज़ार रुपये के आसपास। तो और अगर आप पाँच यूज़र ले रहे हो तो पाँच हज़ार रुपया है। तो इस तरह सब मोटा मोटी मिला लें तो साल का लाख डेढ़ लाख रुपए के खर्चे में आपका आराम से बेस्ट ऑफ द सोल्यूशन मिल जाता है आपको। और ये खर्चा आपको किसी भी एक स्टाफ हायरिंग से बेटर खर्चा है। बाद में आप इसके बाद स्टाफ हायर करोगे तो आप मैनेज कर पाओगे उनको। सो ये सॉल्यूशंस के बारे में सोचिए। मेरा नाम अगेन Abhinesh Kumar है। मुझे अगर आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करते हैं, मेरा ऑफिशियल नंबर है, Finnsys सॉफ्टवेयर हमारा ऑफिशियल सॉफ्टवेयर है। आप अगर वहाँ पे business coaching inquiry from Abhinesh Kumar करते हैं या सॉरी फॉर Abhinesh Kumar करते हैं तो आपको मेरे यहाँ से रिप्लाई आ जाएगा।
मैं कंटेक्ट कर लूँगा और आपको जो भी प्रपोजल्स हैं, डिस्कशंस हैं, इम्प्लीमेंटेशन है, वो आपको सर्विसेज यहाँ से दे दी जाएंगी। कुछ लोग आप में से हमारा ऑलरेडी सर्विसेज यूज़ कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि हम कैसे सीक्वेंशियल ए वन बाय वन आपके स्टाफ स्ट्रक्चरिंग, फिर आपके टेलीफोन्स एंड अदर थिंग्स, इस पे काम कर रहे हैं। सो दोस्तों, with that thank you and keep adopting the best of the practices. और मुझसे जब भी ज़रूरत हो, कोई भी दिक्कत हो, आप आराम से इस नंबर पे चैट करके बोल दें, I want to talk to Abhinesh, they will inform me. Thank you.